वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार सासंगजी शीरी गुरु हारगो बेंजी दा जीवन बिरतांत अगे वदांदे होई एक दिन जद माई का उला सहब जादे दे जनम दी माता जीनू वदाई देन गई ता सहब जादे नू वेक के बड़ी परसन होई दूसरे वटे सहब जादेनू खweet दें वेक के उस दे मानविच वी सद्धर पैदा होई के उस दे का रवी पुत्तर होगे ता दुनिया विच उस दा नाम रह जाए दूसरे दिन कौला ने बेंती कीती माराज जेकर मैं व्याई हूं दी ता मेरी गोद विच पुत्तर खेड़दा मैं वी पुत्तर वाली एक वां दी अते मेरा दुनिया विच ना रह जान्दा गुरू जी ने हस के बचन कीता ते नू असी ओ पुत्तर देंदे हां जिस नाल तेरा नाम दुनिया विच सदा कायम रहेगा इस सुपरंत विचार करके गुरू जी ने पाई बुद्धा जी नू आग्या कीती के कौलना दे मकान दे पास एक स्रोवर त्यार करवाओ अते उस दा नाम कौलना दे नाम पर कौल सर रखना उस सुपरंत बचन कीता के जेडा पुर्ष पहला इस विच इशनान करके फिर अमरत स्रोवर विच इशनान करेगा उस दे तन अते मन दी मैल दूर हो जाएगी इस तरह कौल सर सम्मत 1644 विच त्यार होया जिस दी रचनानू वेक के गुरू जी ने वरदान बचनानू सुनके माता कौलना बहुत ही परसान हो गई एक दिन बकाले पिंड़ दे पाई मेर बेंती कीती के पाशा मैं अपना नवा मकान बनाया है मेरी शर्दा है के उस मकान विच पहला आप जी दे चर्णप वाके फिर आप निवास करां आप किर्पा करके मेरा कार पुटर करो नाल दी नाल ही पाई मेरे ने माता गंगा जी अगेवी आपनी इशर्दान उपर गट करके बेंती कीती के आप गुरु जीनु लेके शेती ही बकाले आनके मेरा ग्रैप वित्तर करो माता जी ने कहा असी थोड़े दिन तक गुरु जीनु नाल लेके बकाले आमांगे कुछ दिन उपरंद माता जी ने गुरू जी नुपके हा बिटा बकाले चलके सिख दिपावना पूरी करनी चाहीदी है माता जी दा बचन मान के गुरू जी सारे प्रवार सहित त्यार होके दूसरे दिन बकाले पहुँच गे पाई मेरे ने अपने बने नवे मकान वीच चर्नपवा के बड़ी खुशी मनाई अते कड़ा प्रशादी देग वरताई बकाले पहुँच के ज़द कुछ दिन बीत गए ता माता गंगा जी ने किहा बेटा हुन साधे परलोग गमन दा समा आगया है कीर्तन कराओ अते लोडवन्दानू अन्बस्तर दान करो माता जी दी आगया अनुसार गुरू जी ने सब कुछ कीता अते संध्या समे सौदर दे पाठ उपरंत माता जी असन लगा के बैठ गए अते सातनाम दा जाब करदे होए हाड सम्मत 1685 नू शरीर ते आके आपने स्वामी शिरी गुरू अर्जन देव जी दे चरना विच जाब राजे अमरे सरान के गुरू जी ने अपनी माता नमित अकंड पाठ रखाया ते सब रिष्टेदारानू चिठिया लेख दितिया सब सन्बंदी ते सिख सेवक तेरमी वाले देन अमरे सर आ गए अते मर्यादा अनुसार सम पूरी करके वापिस करानू चले गए एक दिन कुछ सिखाने पाई गुरू दास जी नू के हा पाई जी जिते किते वी गुरू सहीब दी निंद्या हो रही है लोग कहीं दे हन के एना दे वड़े गुरूआ दी मर्यादा दे उल्ट शिकार खेड़ना युद अबियास आदी काम करने अराम कर दिते हन अते साथ संगदवाल बहुत थोड़ा समा दें दे हन फिर कारविच मुसल्मान नी रखी होई सी पैन देखां आदिक मुसल्माना नाल में तरता पाई होई है इते आदिक होर भी कई गल्ना कर दे हन आप साथ दी वल्लों बाबा बुड़ा जी पास चल के बेंती करो के यो गुरू जी नू समझाओन के इना कमानो त्याग देन अते वड़े गुरुआ दी मर्यादानों ग्रहन करन जद एह वारता पाई गुरुदार जी ने बाबा बुड़ा जी नू सिखा वलो आखी ता बाबा जी ने किहा तुसी कोई चिंता ना करो गुरू जी समरत थान ओहो करम करते हो एवी नही करमी हन बाबा जी दी एह गल सुनके संगत ने किहा बाबा जी तो हड़ा कहना ता यतारत है पर जदों आसी गुरुआ जी निंदिया सुन दे हा cœ ता सादे मन अशांत हो जान DNA हन आसी निंदिया हुन दी सुनके सहार नही सकते संगर्दी बेंती प्रवान करके जद बाबा बुड़ा जी अमरसर आए ताँ आप जी ने पता लगा के गुरू जी शिकार ते गए हुए हन तद बाबा जी भी संगत नो नाल लेके गुरू जी दा रस्ता रोक के बैठ गए जिदनो गुरू जी ने शिकार खेड के वापस अउना सी जद गुरू जी वापस आए ताँ सबने खड़े होके गुरू जी नो नमस्कार कीती अते फिर बैठ के बाबा जी ने संगत वलो गुरू जी नो सारी गाल सुनाई अते बेंती कीती सिख सेवक आप जी दी निंदा सुनके सहार नहीं सकदे निंद का नाल लरदे चगरदे रहीं दे हन इस वास्ते आप किरपा करके कवलादा त्यार कर देओ पाई जेठा अते भी दी चंद आज सिखाने में बाबा जी दी प्रोड़ता कीती अते बेंती प्रवान कर नवास्ते केहा सब दी एक सलाव वेक के गरुजी निकेहा बाबा जी आप जी दे बचना नाल ही कॉला आई सी अते आप जी दे बचना नाल ही इसनु त्यागणदी विचार होई है परन्तू इस दी उमर हून के वल पंदना देन बाकी है तद इस दात्याग अपने आप ही हो जाएगा गुरू जी दे इह बचन सुन के संगत बड़ी परसन होई उपरंत बबाजी ने बेंती कीती के महराज इथे इस अस्थान ते सत असत दी विचार होई है इस करके इथे बिबेक सर दी रचना करो जिस विच इशनान करके दोशियां दे दोश मिट जाया करना बबाजी नो सत बचनाक के गुरू जी ने अरदासा करके स्रोवर्दी पटाईदा टपला दिता अते बचन कीता के इथे बिबेकी सिख निवास करया करनागे इस दी रचना सम्मत 1685 विकरमे विच गुरू जी ने कीती बीबी वीरोदा विया गुरू जी ने 26 जेट सम्मत 1685 विकरमे नो नियत करके बहुत सारी मठ्याई जांजियां वास्ते त्यार करवाई विया दे निडे एक दिन पच्छम देश दी बहुत संगत आई उसमे लंगर्दा समा नहीं सी गुरू जी ने सेवादार नो केहा के जेडी मठ्याई विया वास्ते त्यार है उस संगत नो पोजन पर थाए शकाओ पर जद सेवादार ने माता जी तो आई संगत नो शकोन वास्ते मठ्याई मंगी ता माता जी ने केहा एह मठ्याई शगना दी है पहला जांजियां नो वरता के फिर किसे होर नो दिती जा सकती है जद सेवादार ने गुरू जी नो माता जी दी एह गाल दसी ता गुरू जी ने के हाच चंगा हुन इसनू तुर्क ही खान गे एह बच्चन सोन के माता दमोदरी जी बहुत पच्टाए गुरू जी दा बच्चन सात होया एह मठ्याई तुर्का ने ही खा दी जिस दा कारण इस तरह ही बनेया वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते संगर जी जेकरत वानू एह वीडियो पसान्द आई है लाइक अते शेयर जरूर करेओ होर नविया वीडियोस दी अपडेट लई चैनल नू सब्सक्राइब कर लो अते बेल आइकन दबालो वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते